Mathura की राजनीति में क्या उथल-पुथल हुई और क्या बदलाव आज वर्तमान समय में देखने को मिल रहा है, ये हम जानेंगे पद्मश्री श्री Mohan Swaroop Bhatiya जी से। मैं इस समय मौजूद हूँ उनके साथ में और देखते हैं कि जो राजनीति है पहली अटल जी के समय कैसी थी और आज की जो राजनीति है उसमें कितना बदलाव देखने को मिला है।
बदलाव तो एक सामान्य प्रक्रिया है, जो आज है वो कल में बदलाव हो जाएगा, उसके बाद और आने वाले कल में और बदलाव होगा। अब प्रश्न ये है कि बदलाव अच्छा हुआ है, अच्छे के लिए हुआ है या उसमें गिरावट आई है। तो वैसे राजनीति मेरा विषय नहीं है, साहित्य विषय है, संस्कृति विषय है, लेकिन मैं ये अनुभव कर रहा हूँ कि गिरावट हर क्षेत्र में आई है। हो सकता है कि राजनीति में उतनी गिरावट ना आई हो। ये माना जा रहा है कि इस समय प्रशासन अपेक्षाकृत स्वच्छ है, लेकिन वो कहाँ स्वच्छ है और कितने निर्माण कार्यों में स्वच्छ है, कितने सृजन में है, कितना विध्वंस में है, वो एक अलग बहुत लंबा विषय है, उसको अलग अलग छांटना। भ्रष्टाचार अब भी है, पहले भी है। ये माना जा रहा है कि अब भ्रष्टाचार कम है। मैं ये अनुभव करता हूँ कि उत्तर प्रदेश शासन में पहले मंत्री भी भ्रष्ट होते थे क्योंकि मुख्यमंत्री स्वच्छ नहीं होता था। आज योगी जी के संबंध में धारणा ये है कि वो एक अच्छे प्रशासक हैं और ईमानदार हैं, तो उसके कारण उनके मंत्रियों में भी ये है कि उनमें से किसी में भी ये साहस नहीं है कि वो कहीं बेईमानी करे, भ्रष्टाचार करे। ये तो बदलाव हम उत्तर प्रदेश में देख रहे हैं। लेकिन नीचे के तबके में जो अधिकारी हैं वो विवेक शून्य भी हैं, भ्रष्ट भी हैं, उसमें कोई अंतर नहीं आया। पुलिस में कोई अंतर नहीं आया और जो बहुत सारे विभाग हैं वो ज्यों के त्यों हैं। ऊपर के स्तर में थोड़ा सा भय के कारण वो भी स्वच्छ नहीं है। उनके मन में ये नहीं है कि हम ईमानदार रहे हैं, ईमानदार बने रहें। उनको ये डर है कि अगर हम भ्रष्टाचार में लिप्त हो गए तो हटा दिए जाएंगे।
सर, आपने मथुरा की जो राजनीति है बहुत करीब से आपने देखा है और विकास के मुद्दे भी आपके समय में बहुत रहे होंगे, आज भी बहुत हैं।
जी। जी।
तो विकास की अगर मैं बात करूं तो क्या परिवर्तन देखने को मिला है? पहले किस तरह का हुआ करता था, आज किस तरह का है?
देखिए, पहले जितना भी कार्य होता था, मैं बात कर रहा हूँ उस समय की जब राजा महेंद्र प्रताप यहाँ सांसद थे, उसके पहले प्रोफेसर कृष्णचंद थे और बाद में लक्ष्मी रमन आचार्य, लोकमणि शर्मा, जितने भी विधायक हुए हैं वो जुड़ते थे गांव की जनता से।
और उनकी समस्याओं का हल करते थे। आज गांव के दौरे केवल रह गए हैं, झंडा लगी गाड़ी में चले जाइए, कहीं पर जाके पच्चीस पचास लोगों से मिल लीजिए या कोई मीटिंग कर लीजिए या कोई समारोह है उसमें भाग ले लीजिए, जलपान कीजिए, भोजन करिए, चले आइए। राजनीति वहाँ तक है। और फिर समझते थे कि हम जहाँ गए हैं वो वोट हमारे पक्के। उनमें वो भावना नहीं है कि हम जिस गांव में आए हैं वहाँ शौचालय बने हैं कि नहीं, और अगर बने हैं तो किस हालत में, वो कभी देखने नहीं जाते। गांव में जो शौचालय बने हैं या तो उनमें ताला पड़ा रहता है या वो गंदे पड़े हुए हैं। तो इतनी गहराई से जाने की जो सोच थी वो समाप्त हो गई है।
सर, एक आखिरी सवाल और, 2022 में यूपी का चुनाव है, उसे आप किस नज़रिए से देखते हैं?
जी। अब क्योंकि कोई भी दल इतना सशक्त नहीं है जनता से जुड़े रूप में, मैं कह रहा हूँ, वैसे शक्ति तो सबकी अलग अलग है, लेकिन सब लोग ऊपर ऊपर से जुड़े हुए हैं और बहुत से लोग तो जो प्रतिबद्ध हैं कहीं, वो तो उसी दल को अपना वोट देंगे। कुछ जातिगत हो जाता है, जब वो विधायक के लिए जो वो व्यक्ति प्रत्याशी है वो ठाकुर है कि जाट है कि ब्राह्मण है कि अग्रवाल है, इस नाते वोट बढ़ते हैं। अभी हमारे यहाँ उतनी जागृति नहीं हुई है कि हम मेरिट पर देखें कि ये व्यक्ति इसका क्या कार्यकाल रहा है अब तक, या इसमें क्या क्षमता रही है जो हमारे पाँच साल में इसने सहयोग किया, उस आधार पर नहीं होता। तो इसलिए जो हमारे जनप्रतिनिधि जाते हैं वो उसी प्रकार के जाते हैं जो किसी वैभव के कारण या अपने प्रचार के कारण या कुछ जो कुछ चुनाव में बढ़ता है उसके कारण बने हैं।
ये थे मेरे साथ में पद्मश्री श्री मोहन स्वरूप भाटिया जी। इन्होंने बताया कि जो पहले राजनीति हुआ करती थी और आज जो राजनीति हुआ करती थी उसमें क्या बदलाव देखने को मिला है। साथ ही इन्होंने यह भी बताया है कि भ्रष्टाचार पहले भी था और आज भी है, लेकिन कुछ हद तक कम हुआ है और जो नीचे लेवल के जो अधिकारी हैं वो आज भी भ्रष्टाचार में लिप्त हैं। कहीं ना कहीं ये सारी जो भ्रष्टाचार की जो जड़ है वो पहले से ही चली आ रही है। हालांकि मोहन स्वरूप जी का यह भी कहना है कि जो राजनीति है यहाँ केवल जो आज के समय के जो अधिकारी हैं या नेता हैं वो चुनाव आता है तो गांव की तरफ रुझान करते हैं और चुनाव होने के बाद में गांव को वो भूल जाते हैं, अपने वोटरों को भूल जाते हैं। Nirmal Rajput, DK news, Mathura.